हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करने वाले हैं ABCD के पैरामीटर्स के। The ABCD parameters of two port network are, ये जो नेटवर्क दे रखा ये टी नेटवर्क इतने का, ये उसके पैरामीटर दे रखे हैं हमें। Output port is connected to a variable load for maximum power transfer. ये लोड है आर एल, ठीक है, इस मैक्सिमम पावर के लिए लगाया गया। Find R L and maximum power transfer. तो ये जो लोड है इसमें ये इस, इसकी वैल्यू बतानी है क्या होगी जब मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र होगी, और उस जो मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र हो रही है उसकी वैल्यू बतानी होगी। तो मैं क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि मैंने मैक्सिमम पावर पे ही केवल सेपरेट playlist तैयार की हुई है, आप playlist सेक्शन में जाके उसको देख सकते हैं। वीडियो के एंड में भी आ, इसका मैं लिंक डाल दूंगा, ठीक है, आप जाके उसे देख सकते हैं। मैंने काफ़ी डिटेल में बात की है, हर तरह की कॉम्प्लेक्स पावर, जितनी तरह की पावर होती है सारी तरह की पावर पर फिलहाल इस क्वेश्चन पर आते हैं। तो हमें ये पैरामीटर दे रखे हैं, तो मैं क्या करूँगा, पहले ये we one होता है इनपुट पोर्ट और इसमें करंट I one, ऐसे यहाँ पे ये we to और इसमें करंट I two. In V one I one V two I two की वजह से इन पैरामीटर्स के हेल्प से इक्वेशन बनेगी, वो क्या आएगी, वी वन इक्वल्स टू कितना, V one I one equals to कितना आता है ए वी टू, ये ए बी सी डी है, ठीक है, ए की वैल्यू फोर है, A V two minus B, B की वैल्यू है ट्वेंटी आई टू, ऐसे अगले C zero point one V two minus D I two, ठीक है, ये इक्वेशन आ गई। ये इक्वेशन हमें हेल्प करेंगी आर एल की वैल्यू और मैक्सिमम पावर निकालने में। तो पहले हमें आर एल निकालना, तो आर एल कैसे निकलेगा मैं आर एल बता दूं। तो आर एल जो होगा हमारा किसके इक्वल होगा, आर टी एच के, ठीक है, जो थेवेनिन इंपिडेंस होता है उसके इक्वल होगा। तो आर एल जो होगा हमारा क्या होगा, for maximum power transfer R L जो होता है हमारा किसके इक्वल होता है, आर टी एच के, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई आ, आ, वैसा पैरामीटर तो है नहीं जे वाला इमेजिनरी वाला आ, जिसकी वजह से आ, पावर चेंज होगी, ठीक है, मतलब आ, पावर आ, जो हम नॉर्मल वाला पावर लगाते हैं V T H square upon four R L, वही वाला फॉर्मूले से इसको सोल्व करेंगे। मैक्सिमम पावर जो होगी P max V T H square upon four R T H होगी। तो हमें आर टी एच की वैल्यू फाइंड करनी है। आर टी एच निकालने के लिए क्या करते हैं, जो इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है उसको शॉर्ट कर देते हैं और इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होता है वो ओपन कर देते हैं। यहाँ फिलहाल हमारे क्वेश्चन में केवल इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है, उसको शॉर्ट कर देंगे। तो हमने इसको किया शॉर्ट, बाकी का मैं इसको ड्रॉ करता हूँ। ये वी वन, ये I one, इस वी वन को वो नहीं कर देना, शॉर्ट कर दो कभी, ये तो ओपन Circuit वोल्टेज है। जब आर टी एच निकालते हैं तो लोड को हटा देते हैं, लोड को हटा दिए, चलो हमने, ठीक है, लोड हटा दिया। लोड हटाने के बाद क्या करेंगे, जब हमने लोड को हटा दिया तो इसमें ये करंट क्या आई टू आ रही थी, ठीक है, और ये कितने आकर यहाँ कितना वोल्टेज था, वी टू। जब मैं यहाँ से आर टी एच को देखूंगा तो मुझे क्या दिखाई देगा, आर टी एच जो मेरा दिखाई देगा वो क्या होगा, V two upon I two का रेशियो होगा ना होगा, ठीक है। तो क्या कहने का मतलब है मुझे V two upon I two का रेशियो निकालना है। तो मैं इस बार इसमें के वी एल लगाता हूँ इस वाले लूप में, तो मुझे क्या मिलेगा, ten I one plus V one equals to zero. तो वी वन की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, टेन आई वन, ठीक है। तो इस वी वन की वैल्यू को मैं इस वाली इक्वेशन में रख दूंगा पहली वाली में, तो यहाँ वी वन की जगह टेन आई वन लगा दो बस। वी वन की जगह मैंने लगाया ten I one equals to four V two minus twenty I two. तो यहाँ ये आ गया, I one के टर्म में आ गया। I one की वैल्यू मुझे पता है, ये रही पहले वाली सेकंड वाली इक्वेशन, तो मैं यहाँ पर लगा दूंगा इसको टेन आई वन की वैल्यू लगाओ यहाँ पे zero point one V two minus two I two, four V two minus twenty I two, अंदर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा minus V two plus twenty I two, four V two minus twenty I two, ठीक है। तो वी टू वालों को एक पास ले जाओ, आई टू वालों को एक पास ले जाओ, वी ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी इधर जाके हो जाएगा फोर्टी आई टू, ये इधर जाके हो जाएगा फाइव वी टू, फाइव से ये एट टाइम्स कैंसिल, तो V two upon I two का रेशियो कितना आ गया, आठ आ गया, यानी आर टी एच मतलब कितना आ गया, आठ ओम आ गया, ठीक है। तो ये हो गई आर टी एच की बात। अब क्या करते हैं हम वी टी एच की बात करते हैं, ठीक है। चलो वी टी एच पे बात करते हैं। वी टी एच निकालने के लिए हम क्या करते हैं, लोड को तो हटाते ही हैं, इसमें भी क्या करेंगे, बस लोड को हटा देंगे। लोड को हटाते हैं तो वो हो जाए, यहाँ पे हो जाएगा ओपन Circuit. तो क्या यहाँ पे लिखता हूँ मैं, कैलकुलेशन ऑफ वी टी एच। क्या होगा वी टी एच में, इसको Circuit को ड्रॉ करो, फिफ्टी वोल्ट टेन ओम। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, वी टी एच निकालना हो जाए, लोड को क्या करते हैं, ओपन कर देते हैं, ठीक है, शॉर्ट कर दे, वो सॉरी ओपन कर देते हैं। चल, जब मैं लोड को ओपन किया तो क्या होगा मेरा, यहाँ से कोई करंट नहीं आएगी अब इस साइड से, ठीक है। और यहाँ पे वोल्टेज कितना था, वी टू था। वी टी एच मुझे कहाँ से निकालना होता है, लोड की साइड से, तो वी टी एच मैं यहीं से ही तो देखूंगा।
तो कहने का मतलब है जो मेरा we to है वही क्या हो जाएगा, मेरा वी टी एच हो जाएगा, ठीक है। आई टू जीरो हो जाएगा। तो मैं इस, ये यहाँ पे I one होगा और ये होगा we one. यहाँ से मैं के वी एल लगाता हूँ इस वाले लूप में, कितना मिलेगा, minus fifty ten I one plus V one equals to zero, ठीक है। अब ध्यान, आई टू जीरो हो गया तो जो इक्वेशंस बनी थी पहली वाली हमने बनाई थी ये वाली, ठीक है, शुरू में ही, तो उनमें अब आई टू को जीरो कर दो तो क्या क्या आ जाएगा हमारा, जब आई टू को मैं जीरो करूंगा मैं, ठीक है, इन वाली जो इक्वेशन बनाई थी ना मैंने शुरू में, इनमें आई टू को जीरो कर दे रहा हूँ, तो we one equals to आ जाएगा फोर आई टू और I one equals to आ जाएगा zero point one V two, तो we one equals to आ जाएगा put I two zero in, in, uh, the above equations, in the, मैं इनको इक्वेशन को नाम देता हूँ इन वन एंड टू, तो क्या आ जाएगा V one equals to four V one four V two जी और I one equals to zero point one V two, इतना आ गया, ठीक है। अब देखो वी वन और I one आ गया, इन दोनों को उठा के मैं इस वाली इक्वेशन में रख दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ से minus fifty plus ten I one की value zero point one V two और we one की वैल्यू आई है फोर we to, ठीक है। फिफ्टी को मैं उधर ले गया तो ये कितना आ जाएगा मेरा, आ, केवल we to, ठीक है, और ये कितना आ जाएगा, सॉरी ये इसकी साथ मल्टीप्लाई की और यहाँ कितना आ जाएगा four V two is equals to fifty, ठीक है। तो we to का कितना आ जाएगा five V two equals to fifty, V two कितना आ गया मेरा टेन वोल्ट, we to ही मेरा क्या था वी टी एच था, ठीक है, यही था। तो मेरा वी टी एच आ गया और आर एल आ गया। तो मेरा अब मुझे निकालना P max, maximum tower power transfer कितने होगी, वी टी एच का square upon four I T H. तो यहाँ पे पी मैक्स जो आया मेरा कितना आ गया, वी टी एच का स्क्वायर यानी टेन का square upon four I T H आया था मेरा कितना, I T H की वैल्यू चेक करता हूँ, एट आया था, ठीक है, मैं एक बार दिखा दूँ, आया था एट, तो एट को यहाँ पे रख दूंगा मैं, कितना आ जाएगा ये hundred upon four into eight, four से ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स कैंसिल, तो पी मैक्स जो आ गया मेरा कितना आ गया ट्वेंटी फाइव बाई एट यानी थ्री पॉइंट बचा ये one two five, three point one two five volt, इतनी मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगी, ठीक है। तो एक बार इसको देख लो, आ, कोई आ, दिक्कत हो तो किसी इक्वेशन में भी, ठीक है, कमेंट करके पूछ लेना अगर कोई इक्वेशन समझ नहीं आई हो तो। तो मैं एक बार और दिखा दे रहा हूँ सारे पैरामीटर्स, ठीक है, यहाँ पर चेक कर लो कोई इक्वेशंस रह गई हो।
तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। और टी पैरामीटर्स और ये मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र वाली playlist का लिंक मैं लास्ट में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।